गनी रमज़ान टूर्नामेंट, जिसका आज तीसरा दिन है और पांचवा मैच खेला जाएगा चैंपियनशिप का, Eshaal Associates और Centre of Excellence, ये टीमें आमने सामने हैं।
बड़ी शानदार ये पिच है, टी ट्वेंटी क्रिकेट के लिए इससे अच्छी विकेट नहीं हो सकती।
और उमर अकमल जो कप्तान हैं, आज उनने टॉस जीतकर अबर आलूद मौसम में पहले बैटिंग करने का फैसला किया है, जो कदरे हैरान कुन है। ऑफ स्टंप के बाहर जगह मिली और अच्छा शॉट लगाया और बाउंड्री के पार गेंद को पहुंचा दिया। ये नो बॉल भी थी। एक और उठता हुआ शॉट, इस बार एक और छक्का। फाइन लेग पोजीशन पर फील्डर दायरे में थे, अगर वो बाउंड्री पे भी होते तो कुछ नहीं बिगाड़ पाते। तो यहाँ फैजान आ गए गेंद करने के लिए और बहुत बाहर थी लेग स्टंप लाइन के, और ये वाइड के पांच रन। तो इस तरह ये पांचों घी में हो गई Eshaal Associates की। एक और अच्छा शॉट, गैप ढूंढ निकाला, चार रन का और इजाफा, और ये उठाकर खेला। तो ये बादलों से पहले ये बरसना शुरू हो गए। मोहम्मद सुदैस यहाँ डी एच ए सिक्स में हवा में खेल दिया, मिड ऑन के ऊपर से होती हुई गेंद गई चार रन के लिए। बिस्मिल्लाह खान ये आज भी अपनी इनिंग्स वहीं से शुरू कर रहे हैं जहां इन्होंने दो दिन पहले ख़त्म की थी। पैड से टिकल करती हुई गई, चार रन का और इजाफा। फाइनल के खिलाड़ी फाइन थे लेकिन कोई मौका नहीं था। एक बार फिर वही शॉट, ये एक्शन रिप्ले था, ये उसी तरह की गेंद और इस बार वाज़े तौर पर बल्ले से टकरा कर गई। बिस्मिल्लाह खान ने यके बाद दीगरे दो चौके लगाए और सिर्फ तीन ओवर्स में ही Eshaal Associates को पचास के पार पहुंचा दिया। मुनीब कप्तान आए और ये उनका इस्तकबाल किया। ऑफ साइड में फोर्सफुल शॉट खेला, लेफ्ट हैंडर का ये टिपिकल शॉट था, स्क्वायर ऑफ द विकेट। एक और उम्दा शॉट, इस बार भी लेंथ मिल गई और विद द बाउंस खेला। शानदार बैटिंग का मुजाहरा सुदेश की जानिब से।
और आउट हो गए। इस मरतबा ऑन the up drive करना चाहते थे, थोड़ी सी पेस में तब्दीली की और फराज ने मिड ऑन पर एक अच्छा कैच लिया आगे की जानिब डाइव लगाते हुए और सदेश की एंटरप्राइजिंग इनिंग्स का खात्मा कर दिया।
यहाँ बहुत ज़्यादा शॉट्स खेल रहे थे और ऐसे में गलती का इम्कान बढ़ जाता है। ये उम्दा कैच लिया फराज ने सामने की तरफ।
नो बॉल के साथ स्टार्ट किया, बीके ने उठा के खेल दिया है। मिड ऑफ के ऊपर से चार रन मिल जाएंगे। बहुत ही शानदार बैटिंग जारी है बिस्मिल्लाह खान के जानिब से। रूम दिया पॉइंट कवर के ऊपर से छह रन के लिए। बिस्मिल्लाह खान बहुत ही शानदार फॉर्म में, पिछले मैच में भी शानदार बैटिंग की थी और इसी को कैरी ऑन करते हुए इस गेम में भी एक बार फिर उठा के खेल दिया है छह रन के लिए। बिस्मिल्लाह खान बहुत ही शानदार फॉर्म में, कलाइयों का जबरदस्त इस्तेमाल। एक बार फिर एक और छक्का, एक बार फिर रूम दिया अपने आप को। थर्ड पे फील्डर है लेकिन रोक नहीं पाएगा। चौका और छक्कों की बारिश है यहाँ पे बिस्मिल्लाह खान के जानिब से।
गेंद को अच्छे तरीके से खेल दिया है ऑफ साइड पर, गेंद जाएगी चार रन के लिए बाहर।
यहाँ जबरदस्त बैटिंग है दोनों तरफ से, एक तरफ है बिस्मिल्लाह तो दूसरी तरफ है सोहेब मकसूद। इस बार खेल दिया मिड विकेट की जानिब, कलाइयों का बेहतरीन इस्तेमाल, फील्डर मौजूद है लेकिन रोक नहीं पाएंगे। एक और चौका इस बार सोहेब मकसूद के नाम। एक बार फिर अच्छा शॉट है मिड विकेट की जानिब, कोई फील्डर मौजूद नहीं है। एक और चौका सोहेब मकसूद के नाम। यहाँ पे चौके ही चौके लग रहे हैं।
मुनीब की गेंद, इसको जोरदार तरीके से खेल दिया है ऑफ साइड पर और अच्छा स्ट्रोक था और फील्डर काफी दूर तक दौड़ते हुए गए।
बिस्मिल्लाह ने उठा के खेला है लेकिन फील्डर फील्ड खुल गई है, फील्डर मौजूद है लेकिन रोक नहीं पाएंगे। बहुत ही शानदार प्लेस किया शॉट ये बिस्मिल्लाह का और इस चौके के साथ सिर्फ 16 बॉलों पे अपने 50 रन मुकम्मल किए बिस्मिल्लाह खान ने। बहुत ही धुआंधार बैटिंग, बहुत ही स्किलफुल बैटिंग, बहुत ही attacking batting. Short pitch, fielder मौजूद है लेकिन उनके सर के ऊपर से। आज किस्मत भी Eshaal Associates के साथ है। छह रन के लिए खेल दिया है सोहेब मकसूद ने। सोहेब मकसूद ने उठा के खेल दिया, फील्डर इस सर्कल के अंदर है। वन बाउंस और चार रन के लिए चला गया बॉल।
अच्छा इंप्रोवाइजेशन अगेन, चार रन के लिए बाउंड्री लाइन के बाहर। ये एक मुश्किल स्ट्रोक होता है लेकिन बड़े सहल अंदाज से बिस्मिल्लाह ने स्ट्रोक को खेला।
और अब अली रज़ाक आ गए हैं लेकिन वो अपनी लाइन से हट गए थे और इसे फ्लिक कर दिया। सोहेब मकसूद बड़े खतरनाक बैट्समैन हैं।
और ये पूरी रफ्तार से शॉट खेला यहाँ पर, अच्छी एफर्ट थी फील्डर की, लेकिन इस गेंद को बाउंड्री लाइन के पार जाने से नहीं रोक पाए।
उम्दा शॉट, सेंसेशनल शॉट था। सोहेब मकसूद ने एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से छक्का लगाया।
ये अच्छा शॉट खेला। इस बार फिर एक्स्ट्रा कवर की जानिब गेंद ज़मीन से लगी लगी गई। आ, शानदार छक्का लगाया। बिल्कुल खड़े खड़े अगले कदम पर जाकर इसमें ताकत थी इसमें रिस्क भी इन्वॉल्व थी। बहुत ऊँचा शॉट खेल दिया है आउट हो जाना चाहिए। और आला कैच लिया लेकिन ये नो बॉल। अली रजाक उनको विकेट लेने का मौका मिल गया था लेकिन ये गलती कर बैठे। देखिए इस बार नहीं देख सके। चार रन का और इजाफा। फील्डिंग टीम की बेहद मुश्किलात हैं इस वक्त। और उम्दा शॉट इस बार लॉन्ग ऑफ़ के दाएँ जानिब से गेंद गई। और ये छह रन होंगे। फ्लैट हिट बिस्मिल्लाह खान की उम्दा प्लेसमेंट भी थी। यहाँ पर सांस लेने की वाकई मोहलत नहीं है। ये छक्का लगाकर निस सेंचुरी तक पहुँचे सुहेब मकसूद। ये आज ही पहुँचे हैं वन डाउन आए हैं अपनी पसंद की पोजीशन पर और अपने फेवरेट शॉट्स एक के बाद एक खेल रहे हैं। बड़ी उम्दा बैटिंग सुहेब की।
और ये एक और ज़ोरदार शॉट है और ये गेंद भी चले जाएगी बाउंड्री लाइन के पार एक टिप्पा लगने के बाद एक और चौका यहाँ पर सुहेब मकसूद के लिए। ये जो बारिश बरस रही है सुहेब मकसूद और बिस्मिल्लाह के बैट से, उससे बेहतर वो बारिश है जो आसमान से उतर रही है बॉलिंग साइड के लिए।
और अब बारिश इतनी तेज़ हो गई है कि ये चौके छक्के ये यहाँ पर रोकना पड़ेंगे और ये ढांपना बहुत ज़रूरी हो गया है पिच को और प्लेइंग एरिया को।
गेंद को शॉट देखते हुए जोरदार तरीके से खेल दिया है और गेंद जाएगी छक्के के लिए बाहर। बहुत जोरदार छक्का और एक ज़बरदस्त पुल थी, एक तोहफा था मुस्तफ़ा का सोहेब मकसूद के लिए। लगता है कि अब ग्राउंड स्टाफ फिर अंदर दाखिल होगा और ये वो मनाजिर हैं जो कि आप देख रहे हैं अपने बिल्कुल सामने। ग्राउंड स्टाफ कवर्स लेकर मैदान में दाखिल हुआ है।
बारिश के वक्फे के बाद खेल दोबारा शुरू होने को है। Eshaal Associates की इनिंग्स महदूद कर दी गई और अब Centre of Excellence की इनिंग्स का आगाज होगा। और यहाँ पे ताज़ा तरीन खबर ये है कि जो प्लेइंग कंडीशंस में जो चेंज हुई है, एक सौ बयासी का टारगेट दिया गया है Centre of Excellence को और ये इनिंग्स जो है वो महदूद होगी 10 ओवर्स तक। अगली गेंद फिर शॉट, इस मरतबा हवा में मिड ऑफ के फील्डर गेंद के नीचे आ रहे हैं और पहली विकेट और बड़ी विकेट एहसान अली पहले ही ओवर में अबरार से मात खा गए।
खड़े खड़े इसको पुल करने के अंदाज में खेलने के लिए गए थे, लेकिन गेंद ठहर गई और फिर टॉप एज पर लगी, जहां पर मिड ऑफ पर गेंद सीधी फील्डर के पास गई।
फ्लाइटेड डिलीवरी, फिर गेंद हवा में थी, लेकिन फील्डर की डाइविंग एफर्ट इसको रोकने के लिए काफी साबित नहीं हुई। जोरदार शॉट था।
इस गेंद को जोरदार तरीके से कट किया है, अच्छी कट है और गेंद चार रन के लिए बाहर जाएगी। तो ये बिलाल का एक आजमूदा स्ट्रोक है, ऑफ साइड पे काफी तगड़े हैं ये। तो जोरदार तरीके से पुल कर दिया है डीप स्क्वायर लेग की जानिब और गेंद चार रन के लिए।
इस मर्तबा रूम दिया और स्मैश कर दिया। ये ज्यादा बेहतर शॉट था, क्रैकिंग पुल शॉट।
अगली गेंद को जोरदार तरीके से पुल कर दिया, बल्कि स्वीप किया है। ये शानदार छक्का है और काफी दूर जाकर गेंद गिरी और शायकीन क्रिकेट डगा हुए बैठे हुए जो रिजर्व खिलाड़ी हैं वो भी दाद देते हुए जैन को।
इस मर्तबा रूम दिया, स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड, एक और छक्का, बैक टू बैक सिक्सेस। एक मर्तबा फिर इस मर्तबा टॉप एज है, लेकिन कोई भी फील्डर उस इलाके में मौजूद नहीं। एक और छक्का, हैट्रिक ऑफ सिक्सेस। जैन ने अबरार को आड़े हाथों लिया और उनका जो जादू है वो जैन पर कोई असर नहीं दिखा रहा इस वक्त। जोर
इस बार जोरदार ड्राइव है, अच्छी ड्राइव है और मीट ऑफ द बैट अच्छे स्ट्रोक लगना शुरू हो गए हैं, खासतौर पे जैन ने जिस तरीके से ये चौका लगाया, it was a treat to watch.
ऊपर से खेल दिया है चार रन के लिए। बिलाल डार अपना टैलेंट शो करवाते हुए कि ये ग्राउंड के चारों तरफ शॉट मार सकते हैं।
ऊंचा शॉट खेला, वाइड ऑफ, लॉन्ग ऑफ। हालांकि जो दो फील्डर्स थे ऑफ साइड में बाउंड्री राइडर, दोनों के दरमियान कम फासला था, लेकिन फिर भी गैप ढूंढ निकाला और उठा खेला इसे, गेंद हवा में और मैदान के बाहर भी। सनसनीखेज हिट बिलाल की जानिब से और ये गेंद भी सजावार थी छक्के की। और ये मैच भी अंगड़ाई ले रहा है और बहुत ही शानदार कैच लिया। ये बाउंड्री लाइन पर मौजूद थे शाजिब भट्टी, जिन्होंने दो दिन पहले दो बड़े अच्छे कैचेस पकड़े थे। ये उम्दा शॉट खेला, एक्स्ट्रा कवर पर छक्का लगा दिया जैन ने। आज चंद ऐसे शॉट सुहेब मकसूद ने पहली इनिंग्स में खेले थे और ये जवाबी कार्रवाई है।
अहमद दानियाल ने काफी तेज रफ्तार ओवर किया था पहला, अब आ रहे हैं फार एंड से और बोल्ड कर दिया। विकेटों में तेज गेंद और इसका कोई जवाब नहीं मुनीब के पास, उनकी विकेटें बिखर गईं।
क्लोज ऑफ द स्टंप्स ये बॉल किया था, बैट और पैड के दरमियान गैप था और विकटें बिखर गई कप्तान मुनीब वासिफ की।
और बोल्ड कर दिया, स्लो डिलीवरी, मुकम्मल तौर पर धोखा खा गए सुहेल तनवीर।
यह पहला गेंद तेज़ था और उसके बाद फिर तेज़ गेंद की तवक्को कर रहे थे सुहेल तनवीर, आए और गए और एक और कामयाबी यहाँ पर अहमद दानियाल को हासिल हुई है। ये अपनी पेस को चेंज किया और बिल्कुल लाइन को मिस कर गए और ये गेंद उनकी ऑफ स्टंप से जा टकराई। वापस जाना होगा सुहेल तनवीर को।
खुर्रम की गेंद को फ्ले कर दिया ऑफ स्टंप के बाहर। अच्छा शॉट था, रूम दस्तयाब था और इसके साथ ही जैन की निस्फ सेंचुरी मुकम्मल हो गई। शानदार इनिंग्स जैन की। टाइम किया इसे, इस मरतबा मिड ऑफ को पार नहीं कर पाएंगे और कैच ले लिया रिवर्स कप से कप्तान उमर अकमल ने और एक और विकेट मिल गई यहां पर Eshaal Associates को।
शॉट को रोक दिया, पूरा शॉट नहीं खेला, यही वजह है कि गेंद काफ़ी देर हवा में रहने के बाद मिड ऑफ पर कप्तान उमर अकमल के हाथों में महफूज हुई। अनवर अली ने विकेट हासिल कर ली इक्यावन रन के साथ। टॉप स्कोरर थे जैन, उन्हें अब आखिरी ओवर में वापस जाना होगा, लेकिन अपना तासुर छोड़ने में कामयाब हुए हैं जैन। इक्यावन रन की शानदार इनिंग्स खेली है इस बड़ी टीम के खिलाफ।
जी बिल्कुल, और यही वो लर्निंग थी उस जिसकी बात कर रहे थे। स्टैंड आउट बैटर रहे जैन Centre of Excellence की जानिब से, लेकिन अनवर अली का यॉर्कर उनका काम तमाम कर गया और लेग स्टंप से बाहर गेंद थी, ऑकवर्ड बाउंस हुआ फुट मार्क्स को लगकर, इसलिए बिस्मिल्लाह को भी मौका नहीं मिला गेंद रोकने का और चार रन बल्ले से लगती हुई गई थी। एक हाथ से स्ट्रोक खेला है, क्या ये बाउंड्री क्लियर कर पाएगा? नहीं, सुहेब मकसूद ने कैच थाम लिया और विकेटों की झड़ी लगी हुई है यहां डीएचए में।
ये गेंद काफ़ी देर हवा में रहा, लेकिन जहां सुहेब मकसूद खड़े हों वहां पर कैच ड्रॉप होने के इम्कानात कम ही होते हैं। और यहाँ अट्ठानवे रन ही बना पाई Centre of Excellence की टीम मुकर्ररा दस ओवर्स में एक सौ बयासी रन का हदफ उन्हें हासिल करना था। Eshaal Associates ने एक आसान कामयाबी हासिल की है। बारह ओवर्स में 201 रन का पहाड़ खड़ा कर दिया था Eshaal Associates ने। सुहेब मकसूद अस्सी और बिस्मिल्लाह खान अठहत्तर रन के साथ not out रहे, जबकि जवाब में 10 ओवर में रिवाइज टारगेट मिला था एक सौ बयासी का और उसके जवाब में अट्ठानवे रन ही बना पाई Centre of Excellence की टीम और Eshaal Associates ने तिरासी रन से कामयाबी हासिल की।